हेलो गाइस, आज हम आपके साथ में शेयर करने जा रहे हैं besan ke laddu, बसंत पंचमी स्पेशल। अब आप सोचेंगे besan ke laddu तो सभी बना लेते हैं। हाँ, besan ke laddu सभी बना लेते हैं, लेकिन ये लड्डू थोड़ा सा अलग हैं। इन लड्डुओं को बनाने में हमें ना तो मोटे बेसन की ज़रूरत है और ना ही हमें चीनी का बूरा चाहिए। फिर भी ये लड्डू बहुत ही क्रंची और टेस्टी बनकर तैयार होंगे और इनको बनाने में समय भी बहुत कम लगता है। साथ ही इन लड्डुओं को बनाने में हमने यहाँ पर एक secret ingredient का यूज़ किया है, जिससे कि ये besan ke laddu बहुत ही क्रंची बनेंगे। तो चलिए besan ka laddu बनाना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी लोगों से सविनम्र निवेदन है कि मेरी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आए, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ I request you कि हमारे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना। साथ ही लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही मैं आप सभी व्यूवर्स और सब्सक्राइबर से एक बात कहना चाहती हूँ कि मैं बहुत सालों से वीडियो आप लोगों के लिए बना रही हूँ, लेकिन आप लोगों का मुझे पूरा सपोर्ट नहीं मिल रहा है, जिसकी वजह से कभी-कभी मैं सोचती हूँ कि मैं वीडियो बनाना बंद कर दूँ, लेकिन फिर मैं अपने आप को खुद ही मोटिवेट करती हूँ और वीडियो बनाने लगती हूँ, ये सोचकर कि शायद कभी तो आप लोगों को मेरे वीडियोस पसंद आएंगे, आप लोग मेरा सपोर्ट करेंगे। बस इसी उम्मीद पर मैं आप लोगों के लिए वीडियोस बनाने लगती हूँ, तो प्लीज़ हमारा सपोर्ट कीजिए। बेसन के इन लड्डुओं को बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक पैन लिया है और इस पैन में ऐड करेंगे टू टेबल स्पून देसी घी। घी ऐड करने के बाद हमने इस घी में एक खास इंग्रेडिएंट को फ्राई किया था, लेकिन वो इंग्रेडिएंट क्या है वो हम आपको आगे बताएंगे और उसकी छोटी सी क्लिप आगे दिखाएंगे। उस इंग्रेडिएंट को मैंने भून लिया है, यानी फ्राई कर लिया है। फ्राई करने के बाद अब हम इस बचे हुए घी में ही ऐड कर देंगे तीन कटोरी बेसन। कटोरी का साइज मीडियम साइज का है, बहुत बड़ी कटोरी हमने नहीं ली है। बेसन ऐड करने के बाद अब हमें थोड़ी सी एक्सरसाइज करनी है, वो भी बहुत पेशेंस के साथ में। मतलब ये कि बेसन को हमें बराबर चलाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर भूनना है और बेसन को हमें तब तक भूनना है जब तक कि बेसन का कलर चेंज नहीं हो जाता और बेसन से अच्छी सी खुशबू नहीं आने लगती। अगर आप बेसन को हाई फ्लेम पर भूनेंगे तो बेसन ऊपर से तो कलर चेंज कर देगा, लेकिन अंदर से कच्चा रह जाएगा। और अगर बेसन कच्चा रह गया तो उसकी वजह से जब हम besan ke laddu खाएंगे तो वो लड्डू हमारे गले में या मुंह में चिपकेंगे।
और जो खाने में भी टेस्टी नहीं लगेंगे। इसलिए बेसन को हमें बहुत पेशेंस के साथ में भुनना है, वो भी मीडियम टू लो फ्लेम पर। बेसन जितना अच्छा भुना जाएगा, लड्डू उतने ही टेस्टी बनते हैं। और ये देखिए, बेसन का हल्का सा कलर चेंज होने लगा है। तो जैसे ही बेसन का कलर हल्का सा चेंज होने लगेगा, अब हम इस बेसन में और ऐड कर देंगे टू टेबल स्पून देसी घी। टू टेबल स्पून हमने पहले लिया था और टू टेबल स्पून हम जब बेसन का कलर चेंज होने लगेगा तब इसमें और घी ऐड कर देंगे। घी ऐड करने के बाद अब हम फिर से बेसन को बराबर चलाते हुए भूनेंगे। और आप देख सकते हैं कि बेसन बहुत अच्छे से भुन गया है और बेसन का कलर भी चेंज हो गया है और बेसन से सोंधी सोंधी खुशबू भी आने लगी है। हम आपको बेसन को बिल्कुल पास से दिखा देते हैं और आप देख सकते हैं बेसन का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। जैसे ही बेसन का कलर चेंज हो जाएगा, हम इसको दानेदार बनाने के लिए एक ट्रिक लगाएंगे और वो ट्रिक ये है कि हम इस बेसन में पानी का छींटा मारेंगे। आप पानी के छींटे की जगह पर दूध का छींटा भी मार सकते हैं। एक से दो बार पानी का छींटा मारने के बाद हम बेसन को फिर से दो सेकंड के लिए भून लेंगे और उसके बाद फिर से एक से दो बार पानी का छींटा मारेंगे। पानी का छींटा मारने के बाद अब हम फिर से बेसन को भूनेंगे और तब तक भूनेंगे जब तक कि जो हमने इस बेसन में पानी का छींटा मारा है वो पानी रिड्यूस नहीं हो जाता। यानी हम बेसन को पाँच से सात मिनट बराबर चलाते हुए भूनेंगे। बेसन को हमें बराबर चलाते रहना है ताकि बेसन पैन की तली में लगे नहीं। और आप देख सकते हैं बेसन को मैंने पाँच से सात मिनट भून लिया है और भूनने के बाद आप देख सकते हैं बेसन बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है, बिल्कुल दानेदार बेसन है और अलग-अलग है। इसी स्टेज तक हमें बेसन को भूनना है और अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और बेसन को किसी बोल में निकाल लेंगे। बेसन के लड्डुओं को क्रंची और टेस्टी और हेल्दी बनाने के लिए हमने पैन में जो टू टेबल स्पून घी डाला था उसमें हमने क्या फ्राई किया था, चलिए हम आपको वो बता देते हैं। उस घी में हमने फ्राई किया था आधी कटोरी गोंद। गोंद ऐड करने से besan ke laddu बहुत ही क्रंची बनते हैं और टेस्टी होते हैं और हेल्दी भी होते हैं। तो हमने यहाँ पर जब घी गर्म हो गया तो इस घी में थोड़ी-थोड़ी गोंद ऐड करके गोंद को अच्छे से फ्राई कर लिया। गोंद को हमें तब तक फ्राई करना है जब तक कि गोंद अच्छे से फूल नहीं जाती। और ये देखिए गोंद बहुत अच्छे से फूल गई है और जब गोंद बहुत अच्छे से फूल जाएगी तब हम इसे पैन से बाहर निकाल लेंगे और इसी तरह हम सारी गोंद को फ्राई करके रख लेंगे। गोंद भी बहुत अच्छे से फ्राई हो गई है और बेसन भी बहुत अच्छे से भुन गया है। तो बस अब हम एक बोल लेंगे और इस बोल में ऐड करेंगे फ्राई की हुई गोंद। गोंद को बोल में ऐड करने के बाद अब हम एक कटोरी लेंगे और उस कटोरी से प्रेस करते हुए गोंद को क्रश कर लेंगे। गोंद को अच्छे से क्रश करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे भुना हुआ बेसन।
बेसन ऐड करने के बाद अब हम बेसन को गोंद में चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद अब हम बेसन को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और ये देखिए बेसन बहुत अच्छे से ठंडा हो चुका है। इस बेसन को हम आसानी से हाथ से छू सकते हैं, इतना ठंडा हमें बेसन को करना है। और जब बेसन अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे। जिस कटोरी से मैंने बेसन का मेज़रमेंट किया था उसी कटोरी से हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ कटोरी पाउडर शुगर। पाउडर शुगर की मात्रा को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा बढ़ा सकते हैं। पाउडर शुगर ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे क्रश की हुई हरी इलायची। हमने यहाँ तीन से चार हरी इलायची ली थी जिन्हें हमने क्रश कर लिया है। आप इसकी जगह पर इलायची पाउडर भी ले सकते हैं या आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही इसमें मैंने ऐड किया है कुछ केसर के धागे। केसर के धागे ऐड करना टोटली ऑप्शनल है और अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो इस मिश्रण में ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं अपनी पसंद के अनुसार। बेसन में पाउडर शुगर को अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कि जब हम बेसन को बांधते हैं तो बेसन बहुत आसानी से बंध जा रहा है। इसका मतलब ये कि इसमें घी की मात्रा बिल्कुल परफेक्ट है। तो जितना बड़ा हमें लड्डू बनाना है उतना मिश्रण हम हाथों में लेकर के उसे दबाते हुए एक बॉल का शेप देंगे। अगर आपका बेसन नहीं बंध रहा है आप इसमें दूध की मलाई ऐड कर सकते हैं या आप इसमें घी को गर्म करके ऐड कर सकते हैं या आप इसमें पानी का छींटा डालकर भी इन लड्डुओं को बांध सकते हैं। जो भी चीज़ आप ऐड कीजिए बस उतना ऐड कीजिए जितने में आपका ये बेसन बंधने लगे। और आप देख सकते हैं बेसन का ये क्रंची टेस्टी एक लड्डू बनकर तैयार हो गया। और इसी तरह हम सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए फाइनली हमने besan ke laddu बनाकर तैयार कर लिए हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर मोटे वाले बेसन का यूज़ नहीं किया है और ना ही हमने बूरा का यूज़ किया है, इसीलिए ये लड्डू आपको बिल्कुल मार्केट जैसे नहीं दिख रहे हैं। मैं जैसी रेसिपी आप लोगों के सामने बनाती हूँ वीडियो पर, वैसी ही रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर भी करती हूँ। ये नहीं करती हूँ कि बनाया कुछ है और दिखाऊँ कुछ। इसीलिए इस इन लड्डुओं का टेक्सचर और कलर आपको थोड़ा सा मार्केट से डिफरेंट दिख रहा होगा, पर लड्डुओं में टेस्ट बहुत ज़्यादा है। मार्केट से ज़्यादा अच्छे besan ke laddu आप घर पर ही बहुत आसानी से बना सकते हैं, वो भी बिना किसी मिलावट के। क्योंकि मेरे पास महीन वाला बेसन था, इसीलिए मैंने महीन वाले बेसन से बेसन के ये क्रंची लड्डू बनाए हैं। अगर आपके पास मोटा वाला बेसन है तो आप उसका यूज़ करके ये besan ke laddu बना सकते हैं। तो इस बसंत पंचमी पर ये गोंद besan ke laddu या besan ke laddu आप अपने घर पर ज़रूर बनाइएगा। यकीन मानिए ये लड्डू बहुत टेस्टी बनते हैं और टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी हैं। चलिए अब हम आपको एक लड्डू तोड़कर भी दिखा देते हैं।
और आप देख सकते हैं कि गोंद बेसन के ये लड्डू कितनी आसानी से टूट गए हैं और अंदर से भी इन लड्डुओं का टेक्सचर बिल्कुल परफेक्ट है। आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट ये गोंद besan ke laddu या besan ke laddu बनकर तैयार हुए हैं। साथ ही इन लड्डुओं में जो हमने गोंद का यूज़ किया है वो एक secret ingredient है, ये किसी को बताइएगा नहीं और फिर ये लड्डू बनाइएगा। यकीन मानिए आपके घर में लोग आपकी तारीफ करते थकेंगे नहीं। तो इस बसंत पंचमी पर ये गोंद besan ke laddu या besan ke laddu अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी।